बधाई हो दोस्तों, आखिर हम पहुंच गए ना चांद पर। हमारे हाथों में चांद है। लोग स्वप्न लोक में रह गए और हम तो चंद्रलोक में पहुंच गए। उनके तो झंडे में चांद है और हमारा तो चंदा में झंडा है। इसी को कहते हैं झंडे में चांद और चंदे में झंडा होने में ज़मीन और चांद का फर्क होता है। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर निर्मला शर्मा और आप देख रहे हैं Sajag Nigahein चैनल। चलिए चलते हैं आज के खुशी के पलों को एक दूसरे से बांटने। चलिए पहले जानते हैं कि लैंडिंग के लिए 23 तारीख को ही क्यों चुना गया। चंद्रयान 3 में लगा लैंडर और रोवर चांद की सतह पर उतरने के बाद सूरज की रोशनी का इस्तेमाल, जो कि उसके इक्विपमेंट्स के चार्ज रहने के लिए जरूरी है। चांद पर 14 दिन तक दिन, जिसे एक लूनर डे कहते हैं, और अगले 14 दिन तक रात रहती है। एक लूनर डे वहाँ का चौदह दिन के बराबर होता है। दिन में काफ़ी गर्मी होती है तो वहीं रात में काफ़ी ठंड होती है और दक्षिणी ध्रुव पर तापमान माइनस दो सौ तीस डिग्री तक चला जाता है। इसलिए चंद्रयान ऐसे वक्त में चांद पर उतरेगा जब वहाँ चौदह दिन सूरज की रोशनी रहेगी, अर्थात 23 अगस्त को चंद्रमा पर सूर्योदय होगा जो चौदह दिन तक रहेगा। इसीलिए 23 अगस्त का दिन चुना गया। चंद्रमा का सबसे बड़ा रहस्य खुलने वाला है। चांद को समझने की, जानने की जिज्ञासा हर किसी के मन में सदियों से है। बचपन में ये चंदा मामा की तरह कौतूहल जगाते थे, वहीं हर किसी के मन में चांद को देखकर कई प्रश्न उठते रहते हैं। जब से ये पता चला है कि चांद पर जीवन संभव है, तब से चांद को लेकर जिज्ञासा और बढ़ गई है। दुनिया भर के अंतरिक्ष वैज्ञानिक भी चांद के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता लगाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। रूस, अमेरिका चांद तक तो पहुंच गए, लेकिन चंद्रमा के बड़े रहस्य को सुलझाने में अब तक नाकाम रहे। चंद्रमा पर जीवन की संभावना है या नहीं, इस सवाल का जवाब आज तक तलाशा नहीं जा सका है। चांद पर अमेरिका, रूस के साथ ही चीन का अंतरिक्ष यान भी लैंड हुआ, लेकिन चांद की पहेली सुलझ नहीं सकी। इससे पहले भारत का चंद्रयान 2 भी लैंडिंग के वक्त फेल हो गया था, लेकिन भारत के मिशन से दुनिया को पहली बार पता चला कि चांद पर पानी मौजूद है। भारत का Moon Mission पूरी दुनिया के लिए बहुत अहम है। पूरी दुनिया की नज़रें भारत के Moon Mission की तरफ है, क्योंकि इससे चांद के दक्षिणी ध्रुव के रहस्य का पता चलेगा। ये मिशन कई तरह की जानकारी हासिल करने में मदद कर सकता है, जैसे कि चांद पर पानी है या नहीं, चांद पर भूकंप आता है या नहीं, और चांद पर कौन से खनिज पदार्थ है। यही वजह है कि पूरी दुनिया भारत के मिशन चंद्रयान 3 पर टकटकी लगाए हुए है। चांद पर जीवन संभव है या नहीं, ऐसे सवालों के भी जवाब तलाशेगा चंद्रयान 3। चांद को लेकर बीते साल नासा के एक बड़े वैज्ञानिक हावर्ड हू ने दावा किया था कि साल 2030 से पहले चांद पर इंसान लंबे समय तक रह सकता है। वैज्ञानिक के मुताबिक साल 2030 से पहले चंद्रमा पर इंसान रह सकते हैं, जिसमें उनके रहने के लिए बस्ती होंगी और उनके काम में मदद करने के लिए रोवर्स होंगे। चांद की ज़मीन पर इंसानों को भेजा जाएगा और वो वहां रहकर काम करेंगे और वहां के वातावरण में ढल जाएंगे। ऐसे दावे और ऐसे हर अनसुलझे सवालों के जवाब भारत का चंद्रयान 3 तलाशेगा चांद। तो दोस्तों, बहुत बहुत बधाई हो। भारत चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करने में सफल होने वाला प्रथम देश बन गया है, विश्व का प्रथम देश बन चुका है।
एक सौ पंचानवे देशों में प्रथम देश बन चुका है भारत। लिए मैं इस पर अपनी स्वरचित दो पंक्तियां देती हूँ। प्रथम ताज भारत ने पहना, खाए धड़कन हिचकोले, isro जिंदाबाद रहेगा, सांसें बस शिव शिव बोले, गले मिले तो मामा बोले। जी हाँ, चंदा हमारे मामा है ना। गले मिले तो मामा बोले, सबसे आर्यावर्त प्यारा, स्वर्णिम भारत का सब सुन लो, विश्व मंच जय जयकारा। दक्षिण ध्रुव पर चंद्रलोक में हमने तो यान उतारा, स्वर्णिम भारत का सब सुन लो, विश्व मंच जय जयकारा। चंद्रयान 3 के LIVEUPDATE देश दुनिया की खबर के लिए बने रहें। Please like share subscribe comment. जय हिंद, वंदे मातरम।
हैं हैं कि हम पावर लैंडर मॉड्यूल।